हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आप सबका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम जो आपके लिए प्लान लेके आए हैं वो 840 स्क्वायर फीट का है, यानी कि 840 स्क्वायर फीट का है और इसका जो साइज़ है वो 21, ठीक है दोस्तों, 21 बाई 40 है। ओके, और ये इस प्लान का जो एलिवेशन है, जो डिक्टो सामने आपके इमेज एक दिख रही है, ये इसका थ्री डी प्लान है और इसके साइड में आपका व्यू चलता रहेगा, जो कि बेडरूम का है, टॉयलेट का है, जो इंटीरियर डेकोरेशन है, वॉक थ्रू, वो सब चलता रहेगा। ठीक है दोस्तों, और साथ ही साथ में अगर आप लोग अपने घर का प्लान बनवाना चाहते हैं या आप अपने घर के प्लॉट पे जो मैप, उसका थ्री डी व्यू या उसका थ्री डी कट और टू डी व्यू देखना चाहते हैं, तो आप कमेंट सेक्शन में जाके अपने प्लॉट का साइज़ कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। आपको उसका वीडियो 100% फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा और पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दी जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो ज़्यादा समय ना लेते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ये हमारा जो गेट है वो आठ फीट दो इंच है, ये इनर साइड है। ठीक है दोस्तों, और इसमें और भी स्पेस हो सकता था। ये हमारे कस्टमर है संतोष सिंह, उनका, उनके घर का प्लान है। ठीक है दोस्तों, उन्हें, उन, उन्हें जो था वो सारी वॉल्स जो नौ इंची करानी थी, वरना इसमें और भी ज़्यादा स्पेस आता। ठीक है दोस्तों, तो इसी, इसमें क्या है, और इसकी जो डेप्थ है पोर्च की, हमारी ये पोर्च है, इसकी जो डेप्थ है वो पंद्रह फीट छः इंच है, इन अंदर अंदर है। ठीक है दोस्तों, और साथ ही साथ में स्टेयर्स जो हैं वो बाहर से ही दी हुई हैं, ओके, ऊपर के लिए। और इसमें जो है वो car parking एक अच्छी सी हो सकती है। और घर के लिए जो दो एंट्री गेट हैं, एक तो ये है और एक दूसरा हमारा ये है। एक जो है वो ड्राइंग रूम में आता है, ये हमारा ड्राइंग रूम है और ड्राइंग रूम जो है वो काफ़ी बड़ा साइज़ का है, ये 11 फीट बाय दो इंच और 11 फीट का है। ठीक है दोस्तों, वैसे तो ये यहाँ से इस साइड से ओपन है। ठीक है दोस्तों, तो जिसकी वजह से इसका साइज़ जो है वो और बढ़ जाता है, यानी कि 11 बाई चौदह फीट हो जाता है। ड्राइंग विद डाइनिंग एरिया आप यहाँ पे बना सकते हो। ओके, अब जो दूसरी एंट्री है वो हमारी, वो हमारी सीधे लॉबी में आती है। लॉबी से हमारा क्या है, फिर एक साइड ओटीएस है और इस एरिया में आप लोग टॉयलेट भी है, और अगर यहाँ पे आप वॉशिंग मशीन वगैरह कुछ पुट करना चाहते हो तो रख सकते हो। ठीक है दोस्तों, दूसरा फिर चलते हैं हम रूम, रूम की तरफ। एक गैलरी है, गैलरी टाइप से है, तो ये हमारा यहाँ पे एक गेट लग जाएगा यहाँ पे। ठीक है दोस्तों, तो उसके एक रूम नंबर में एक में आ जाएंगे हम, और इसका जो साइज़ है वो नौ फीट सात इंच और दस फीट छः इंच है। ठीक है दोस्तों, अंदर अंदर है, और इसी से इसके पीछे एक ओटीएस है जिस पे हम विंडो लगाएंगे और जो कि हमारे वेंटिलेशन के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। एसी अगर आप लगाना चाहते हो तो उसके लिए भी अच्छा रहेगा। अब हम रूम नंबर दो की तरफ आते हैं, जो कि ये है, और इसका भी साइज़ अप्रॉक्सीमेटली नहीं, डिक्टो वही है। ठीक है दोस्तों, यानी कि सेम साइज़ का दो रूम है, और इससे जो है वो सट के, यानी कि इससे जो कंबाइंड टॉयलेट है एक हमने दिया हुआ है, एक रूम में जो है वो कंबाइंड टॉयलेट है। इसका साइज़ आप, रूम का साइज़ अगर आप बढ़ाना चाहते हो तो टॉयलेट का साइज़ आप कम कर सकते हो। अदरवाइज़ ये जो नौ इंची वॉल है, ये अगर आप चार इंची की करते हो तो भी आपका छः चार बारह यानी कि ग्यारह फीट हो जाएगा, और ये भी कुछ इधर बढ़ जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब हम किचन देखते हैं तो इन्होंने तो ओपन किचन बना रखा है, बोला था कि ओपन किचन रहना है। अगर आप चाहते हो इसे क्लोज़ करना तो यहाँ पे आप डोर भी लगा सकते हो। किचन का साइज़ काफ़ी अच्छा है, छः बाई छः का है, ठीक है दोस्तों। और टॉयलेट अगर हम इसमें एक बाथरूम की बात करते हैं तो वो भी छः बाई पाँच का है, ठीक है दोस्तों। तो ये इसका टू डी प्लान है। अब हम पिलर्स की बात करते हैं तो दोस्तों नंबर ऑफ पिलर्स कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, यानी कि टोटल नंबर ऑफ पिलर्स जो हैं वो हमारे ट्वेल्व हैं, ठीक है। जो ये हमने ये इस टाइप से जो बना रखा है ये हमारे नंबर ऑफ पिलर्स हैं, ठीक है दोस्तों। और ये इसका लॉन है, ग्रीन एरिया जो हमारा ग्रीन जोन दिख रहा है ये लॉन है, ये ग्यारह बाई चार का है, यानी कि आप एक छोटा सा गार्डनिंग एरिया भी बना सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ ये प्लान आप लोगों को समझ में आया। इससे ज़्यादा अगर कुछ आप लोगों को चाहिए, जैसे इसकी पीडीएफ आप लोगों को चाहिए, वर्किंग प्लान चाहिए लाइट का, या मतलब जितनी एक पूरी सीट बनती है, ठीक है दोस्तों, वो सारा कुछ आपको पीडीएफ फॉर्म में मिल जाएगा। अगर आपको ये प्लान अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल के आइकन को भी दबा लीजिए। और दोस्तों लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिए, क्योंकि लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है कि हाँ आपको मेरा प्लान पसंद आया। और साथ ही साथ ये है हम आप लोग हम आप लोगों के लिए और भी ऐसे प्लान्स लाते रहेंगे और घर से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें, जैसे कैसे आप कॉस्ट कंप्रेस कर सकते हो अपनी घर बनाते टाइम, कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए, कौन-कौन सी चीज़ें हमें नहीं करनी चाहिए घर बनवाते टाइम, ठीक है दोस्तों, इन सब पे वीडियो आपको मिलेगा। ओके, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, thank you for watching this video.